आज जीरकोर नगर परिशत के प्रधान उदेवीर धिल्लो ने वार्ड नंबर एंकलेव के फेस तीन में नए सड़क निर्मान का शुभारंब किया आपको बता दे रविंद्रा एंकलेव फेस तीन की इस कॉलोनी को बसे हुए लगभग आठ वर्ष हो चुके हैं किन्तु यहां के निवासियों ने बताया कि ततकालीन अकाली भाजपा ने यहां कोई भी विकास कार्य नहीं करवाया जिससे लोग काफी नाराज दिखे आज जब कॉंग्रेस पार्टी नगर परिशद में आय उसके बाद आज यहां मूल भूत सुविधाओं की शुरुआत हुई है लोगों ने उदेवीर धिल्लो को यह आश्वासन दिया कि आगामी विधान सभा चुनाव में वह कॉंग्रेस के उम्मीदवार को पूरा समर्थन देंगे इस मौके पर उदेवीर धिल्लो ने कहा कि पिछली अकाली सरकार ने लोगों को मूल भूत सुविधाओं से वन्चित रखा किन्तु अब विकास यूग की शुरुआत हो चुकी है उन्होंने बताया कि बल्ताना मुख्य मार्ग का निर्मान कार्य भी अगले सप्ताह में जरू करें तो मैं ये कहना चाहता हूँ भी कई लोग यहां पर जिनोंने शेहर का अब तक नर्मान पहले किया था बातें बहुत खरते थे आज जब हमारी टीम पूरी नगर परिशन में आई है और शेहर में ऐसी ऐसी जगहें जहां पर इतने सालों में सीवरिज भी नी डणा पानी भी नी मिला सड़के भी नी मिली और दावे बड़े-बड़े यहां के जो पहले के हुकमरान थे वो हर खबर को सबसे पहले जानने के लिए जुड़े रहे से अफ़ वर नियूस से चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूले